आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि व्यष्टि का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले व्यष्टि का अर्थ समझते हैं। व्यष्टि का अर्थ होता है व्यक्तिगत या अकेला, यानी कि यह व्यक्तिगत या विशेष दृष्टिकोण को दर्शाता है। इसमें किसी एक व्यक्ति या चीज़ के व्यक्तिगत गुण, विशेषताएं और परिस्थितियां शामिल होती हैं। यानी कि जब किसी एक व्यक्ति या किसी एक चीज़ के बारे में बात हो रही हो या उसके गुण या विशेषताओं के बारे में बात हो रही हो तो उसको हम व्यष्टि कहते हैं। तो व्यष्टि का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा समष्टि, और समष्टि का अर्थ होता है जिसमें समस्त चीज़ें, यानी कि कोई एक पूरा समूह या यह व्यापक समग्र दृष्टिकोण को दर्शाता है। इसमें एक पूरी प्रणाली, समूह या समाज के दृष्टिकोण को शामिल किया जाता है। तो आइए अब हम व्यष्टि और समष्टि को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं, व्यष्टि दृष्टिकोण में समस्याओं का समाधान करना मुश्किल हो सकता है। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं, समष्टि दृष्टिकोण से समस्याओं का समाधान करना आसान हो सकता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।